जय श्री हरि। Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। एक जुलाई से शुरू होने वाली है अमरनाथ यात्रा। जानेंगे अमरनाथ यात्रा का महत्व, रहस्य, इतिहास और सभी महत्वपूर्ण जानकारी। इसके साथ ही साथ यात्रा करते समय किन बातों का रखना है ध्यान, आइए जानते हैं। एक, सही कपड़े चुनें, आरामदायक कपड़े या ट्रैक सूट पहने और गर्म कपड़े साथ में ज़रूर लेकर के जाएं। दूसरा, फुटवेयर का ध्यान रखें, स्लीपर पहनकर ना जाएं, ट्रैकिंग शूज़ ही पहनें। थ्री, खुद को फिट बनाएं, यात्रा पर जाने से पहले रोज़ाना सैर करें, एक्सरसाइज और योग करें। फोर, अपनी सेहत का ख्याल रखें, यात्रा से पहले मेडिकल चेकअप जरूर कराएं। फाइव, प्रेग्नेंट लेडीज़ यात्रा पर ना जाएं। सिक्स, कुछ चीज़ें ज़रूर रखें जैसे वाटरप्रूफ बैग, रेनकोट, दवाइयाँ, टॉर्च, लाइटर इत्यादि। सेवन, इसके अलावा आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस और यात्रा परमिट भी साथ ज़रूर रखें। ये सारी बातें आपकी यात्रा को सुखद और सुंदर बनाएंगी। अमरनाथ हिंदू धर्म के पवित्र व प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक है, जो कि भारत के जम्मू और कश्मीर की राजधानी श्रीनगर के उत्तर पूर्व में 135 किलोमीटर दूर समुद्र तल से 13,600 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। बड़ी संख्या में श्रद्धालु हर साल यहाँ बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए पहुँचते हैं। कुछ लोग अमरनाथ को स्वर्ग प्राप्ति का मार्ग भी कहते हैं, तो कुछ मोक्ष प्राप्ति का स्थान। लेकिन यह सत्य है कि यहाँ जो भी भक्त पहुँचते हैं वे भगवान शिव के स्वयंभू शिवलिंगम के दर्शन मात्र से धन्य हो जाते हैं। हालांकि यहाँ पहुँचना आसान नहीं होता। अमरनाथ पहुँचने के बाद भी अमरनाथ के पवित्र गुफा तक पहुँचने के लिए बहुत लंबी यात्रा और चढ़ाई चढ़नी होती है। कब शुरू होगी अमरनाथ यात्रा 2023 में? इस साल अमरनाथ यात्रा 1 जुलाई 2023 से शुरू हो जाएगी, जो कि 31 अगस्त को समाप्त होगी। बता दें कि शुरुआत में अमरनाथ यात्रा केवल 15 दिनों के लिए होती थी, लेकिन 2004 में अमरनाथ यात्रा की अवधि बढ़ाकर 2 महीने तक करने का फैसला किया गया। इस साल होने वाली अमरनाथ यात्रा के लिए भी सरकार द्वारा शेड्यूल जारी किया जा चुका है। यात्रा के लिए रजिस्ट्रेशन 17 अप्रैल 2023 से ही शुरू हो चुका है, जिसे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से किया जा सकता है। क्या है अमरनाथ यात्रा का इतिहास? अमरनाथ यात्रा से जुड़े इतिहास के अनुसार पवित्र अमरनाथ गुफा का दर्शन सबसे पहले महर्षि भृगु ने किया था। कहा जाता है कि एक बार कश्मीर घाटी जब पूरी तरह से पानी में डूब गई थी तो महर्षि कश्यप ने नदियों और नालों के माध्यम से पानी को बाहर निकाला।
उन दिनों ऋषि भृगु हिमालय की यात्रा पर उसी रास्ते से आए थे। वे तपस्या के लिए एकांतवास की खोज में थे। इसी दौरान उन्होंने बाबा अमरनाथ की गुफा का दर्शन किया। इसके बाद से ही हर साल अमरनाथ में सावन मास, जुलाई और अगस्त में पवित्र गुफा के दर्शन करने की शुरुआत हुई। इतिहासकार कल्हण की पुस्तक राजतरंगिणी और फ्रांस के यात्री फ्रांसवा बर्नियर की पुस्तक में अमरनाथ यात्रा का विस्तार पूर्वक जिक्र किया गया है। जानते हैं अमरनाथ यात्रा का महत्व। अमरनाथ गुफा को प्राचीन काल में अमरेश्वर कहा जाता था। यहाँ बर्फ से शिवलिंग बनने के कारण लोग इसे बाबा बर्फानी भी कहते हैं। अमरनाथ गुफा में स्थित पार्वती जी का शक्तिपीठ है, जो कि इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। कहा जाता है कि यहाँ देवी भगवती का कंठ गिरा था। जो भक्त पवित्र मन और श्रद्धा से अमरनाथ के पवित्र गुफा में बने शिवलिंग बाबा बर्फानी का दर्शन करता है, उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। पुराणों में भी कहा गया है कि काशी में लिंग दर्शन और पूजन से दस गुना, प्रयाग से सौ गुना, नैमिषारण्य तीर्थ से हजार गुना अधिक पुण्य बाबा अमरनाथ के दर्शन करने से मिलता है। अमरनाथ गुफा का रहस्य। ग्रीष्म ऋतु को छोड़कर अधिकांश समय अमरनाथ गुफा बर्फ से ढकी रहती है। अमरनाथ गुफा का रहस्य यह है कि यहाँ शिवलिंग प्राकृतिक रूप से बनता है, यानी यहाँ शिवलिंग का निर्माण नहीं किया जाता, बल्कि स्वयं शिवलिंग बनती है। गुफा की छत से बर्फ की दरार से पानी की बूंदें टपकती है, जिससे बर्फ का शिवलिंग बनता है। शिवलिंग के बगल में ही अन्य दो छोटे बर्फ के शिवलिंग बनते हैं, जिसे भक्त माता पार्वती और भगवान गणेश का प्रतीक मानते हैं। अमरनाथ गुफा का शिवलिंग दुनिया का एकमात्र ऐसा शिवलिंग है जो कि चंद्रमा की रोशनी के चक्र के साथ बढ़ता और घटता है। सावन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को यह पूरे आकार में रहता है और अमावस्या तक इसका आकार घटने लगता है। यह घटना प्रत्येक साल होती है। बर्फ से बने इसी प्राकृतिक शिवलिंग के दर्शन के लिए दूर-दूर से श्रद्धालु अमरनाथ यात्रा के लिए हर साल आते हैं। अमरनाथ यात्रा से जुड़ी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए Spiritual Gyan चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.